Hello friends, amazing kitchen by Deepa में आपका स्वागत है। गर्मी का मौसम आ गया है, आजकल आम भी बहुत आ रहे हैं। ऐसे में मैंगो मिल्क शेक की याद अपने आप ही आ जाती है। Mango shake सभी उम्र के लोगों को बहुत ही पसंद होता है। तो आज हम मैंगो मिल्क शेक बनाएंगे जो बहुत ही जल्दी बन जाता है और पीने में तो ये सभी का ऑल टाइम फेवरेट है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए हमें चाहिए आम। यहाँ मैंने दो आम लिए हैं और इन्हें पीसेस में कट कर लिया है। दूध डेढ़ Glass लिया है मैंने, चीनी थ्री टेबल स्पून और मैंने यहाँ गार्निशिंग के लिए काजू, बादाम और किशमिश यूज़ किए हैं। आप कोई भी Dry Fruits यूज़ कर सकते हैं और ये Dry Fruits डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपको ये पसंद ना हो तो आप इन्हें स्किप भी कर सकते हैं। Mango shake बनाने के लिए हम सबसे पहले जार लेंगे, इसमें आम के पीसेस, चीनी और एक कटोरी दूध डालेंगे। अब अच्छी तरह इसे ब्लेंड करेंगे और आधा मिनट मिक्सी को चलाएंगे। देखिए कितना फाइन पेस्ट बना है। इसमें एक भी मैंगो के पीस नहीं है। थोड़ा सा दूध डालने से ही ये इतना फाइन पेस्ट बना है। अगर हम थोड़ा सा दूध पीसते समय नहीं डालते हैं तो कई बार Mango shake के पीसेस बीच-बीच में रह जाते हैं और हमारा Mango shake स्मूथ और क्रीमी नहीं बनता है। अब हम इसमें सारा दूध डालकर मिक्स करेंगे। आप यहाँ पर इसे बहुत चिल्ड करने के लिए आइस क्यूब्स भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर आइस क्यूब्स नहीं डाल रही हूँ। मैंने यहाँ पर chilled milk and mango use किए हैं। अब हम इसे मिक्स करेंगे। लीजिए, अब हमारा मैंगो मिल्क शेक रेडी है। अब मैं इसे सर्विंग Glass में निकाल रही हूँ और इसे बादाम, काजू और किशमिश से गार्निश करूँगी। आप Mango shake को दूसरी तरह से भी सर्व कर सकते हैं। बस आपको इसके लिए चाहिए रोज़ सिरप। मैंने ये रोज़ सिरप खुद ही बनाया है। इसकी वीडियो भी मैं आपके साथ बाद में कभी शेयर करूँगी। अब मैं इस Glass की साइड्स पर रोज़ सिरप डाल रही हूँ। इसे डालने के बाद अब मैं इसमें Mango shake डाल रही हूँ।
इसके ऊपर भी रोज़ सिरप डालेंगे और ड्राई फ्रूट से गार्निश करेंगे। लीजिए, तैयार है हमारा energy drink mango milk shake. और कितना आसान है इसे बनाना, बस दो मिनट में तैयार भी हो जाता है। इसे बनाने में बस कुछ बातों का ध्यान रखना है। आपको इसके लिए मैंगो पके हुए ही लेने हैं, आम ज़्यादा खट्टे नहीं होने चाहिए। चीनी आपको मैंगो के हिसाब से ही डालनी है। अगर आपके मैंगो ज़्यादा मीठे हैं तो आपको चीनी कम लेनी है और अगर कम मीठे हैं तो चीनी ज़्यादा डालनी है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।